हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं componendo and dividendo rule. ठीक है, तो अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, सपोज करिए हमारे पास ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में हमें वैल्यू निकालनी है x, x divide by y, मतलब x बाई वाई की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए मैं इसकी वैल्यू एकदम इजीली निकाल सकता हूँ, कुछ नहीं है, आप देखिए इजीली एक बार नाइन प्लस फोर कर दीजिए, नाइन में फोर जोड़ दीजिए और डिवाइड में नाइन माइनस फोर कर दीजिए, तो वैल्यू क्या आ जाएगी थर्टीन डिवाइड बाई फाइव, और यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। देखिए कितना आसान है। सपोज करिए हमारे पास x plus y divide by x minus y की वैल्यू सेवन बाई थ्री है, तो हम इसमें भी क्या करेंगे, सेवन में थ्री जोड़ दीजिए, सेवन प्लस थ्री, और अब सेवन में से थ्री घटा दीजिए, सेवन माइनस थ्री कर दीजिए, तो वैल्यू क्या आ जाएगी, वैल्यू आ जाएगी टेन डिवाइड बाई फोर, और इसको जब काट देंगे तो ये टू और ये आ जाएगा फाइव, यानी कि फाइव बाई टू इसका आंसर आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इतना इजीली हमने इनकी वैल्यूज निकाल दी, पर इसके पीछे का लॉजिक क्या है और ये कंसेप्ट क्या है, तो सबसे पहले हम इसका कंसेप्ट करते हैं। अब देखिए कॉन्सेप्ट क्या है। कॉन्सेप्ट है हमारा, सपोज करिए x divide by y equals to a divide by b है, ठीक है। तो हमारा रूल क्या बोलता है, जो componendo and dividendo rule होता है वो रूल क्या बोलता है, वो रूल बोलता है कि अगर आप न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में एक बार न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को जोड़ दीजिए, ठीक है, और उनको डिवाइड कर दीजिए उनके डिफरेंस से, मतलब एक बार घटा दीजिए, तो x माइनस वाई कर दीजिए। और ये हम राइट हैंड साइड में भी करेंगे और लेफ्ट हैंड साइड में भी करेंगे, दोनों साइड में हमें ये चीज़ करनी होगी। तो अब देखिए लेफ्ट हैंड साइड में तो हमने कर दी, अब राइट हैंड साइड में भी करते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, a plus b divide by a minus b. तो componendo dividendo rule बोलता है कि अगर हमें इनकी वैल्यू निकालनी है तो हम ये, ये चीज़ भी हम कर सकते हैं, हम इनको ऐसे ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, ये वैल्यू हमेशा इक्वल होगी। तो इसके थ्रू ही मैं आपको फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन था इसका लॉजिक दिखाता हूँ, ठीक है। ये हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन था, ये देख लीजिए, ठीक है, ये फर्स्ट क्वेश्चन था। अब देखिए हम इसका लॉजिक करते हैं यहीं पर, ठीक है, मैं यहाँ पर लॉजिक करता हूँ इसका। अब देखिए x plus y divide by x minus four equals to nine by four है, ठीक है। तो हम यहाँ पर componendo and dividendo rule लगाएंगे, मतलब ये वाला रूल लगाएंगे। अब देखिए हमने क्या किया था, ऊपर वाली वैल्यू और नीचे वाली वैल्यू ऐड कर दी थी, तो आप ऐड कर दीजिए x प्लस वाई और इसमें ऐड क्या करना है, x माइनस वाई ऐड करना है, ठीक है, डिवाइड बाय एक बार इन्हें सब्ट्रैक्ट करना है, तो यानी कि x प्लस वाई में से सब्ट्रैक्ट करना है x माइनस वाई को, और इक्वल्स टू किस चीज़ के आ जाएगा ये, अब देखिए नाइन प्लस फोर हो जाएगा डिवाइड बाय नाइन माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। आप ये चीज़ ध्यान रखिए, हमें वैल्यू निकालनी है x, x बाई वाई की, x डिवाइड बाई वाई की वैल्यू निकालनी है। तो अब देखिए हम इसको सोल्व करते हैं दोनों साइड से। तो यहाँ पर देखिए अब अगर मैं ऊपर का सोल्व करूं तो x plus y plus x minus y divide by x plus y, ये हो जाएगा x plus y, और ये जब ब्रैकेट खुलेगा तो ये यहाँ पर माइनस है तो ये ब्रैकेट खुलने पर माइनस एक्स हो जाएगा और फिर माइनस की मल्टीप्लाई माइनस वाई के साथ होगी तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ये आ जाएगा प्लस का y equals to nine plus four कितना हो जाएगा थर्टीन हो जाएगा, divide by nine minus four कितना हो जाएगा फाइव हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसको आगे सोल्व करते हैं। अब देखिए अगर मैं इसको सोल्व करूं, ये माइनस का वाई है और ये प्लस का वाई है, ये दोनों कट जाएंगे, ये माइनस का एक्स है, ये प्लस का एक्स है, ये दोनों कट जाएंगे। तो ऊपर हमारे पास वैल्यू क्या बची, एक्स प्लस एक्स यानी कि two x divide by y plus y यानी कि टू वाई हमारे पास डिनोमिनेटर बच गया। और ये इक्वल किस चीज़ के है, ये इक्वल है थ्री बाई फाइव के। अब देखिए टू से तो टू कट जाएगा, टू से टू कट गया, तो वैल्यू किस चीज़ की बची हमारे पास, वैल्यू बची हमारे पास एक्स डिवाइड बाई वाई, मतलब एक्स बाई वाई की वैल्यू बची, जो कि किस चीज़ के इक्वल हो जाएगी थर्टीन बाई फाइव की, यानी कि एक्स डिवाइड बाई वाई की वैल्यू थर्टीन बाई फाइव हो गई। और हमें यहाँ पर किस चीज़ की वैल्यू निकालनी थी, हमें निकालनी थी value x divide by five की, sorry x divide by y की। तो वही एक्स बाई वाई की वैल्यू हमारी थर्टीन बाई फाइव आ गई componendo and dividendo rule से। तो यहाँ मैंने डायरेक्ट किया था, मतलब ये इतना बड़ी कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट करिए। जैसे मैंने यहाँ पर componendo dividendo rule लगाया था और मैंने डायरेक्ट कर दिया था। आप इस टाइप के क्वेश्चन इससे, इस वाले मेथड से componendo and dividendo rule से कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी और ये कंसेप्ट अच्छा लगा तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपके लिए हम ऐसा ही कंटेंट लाते रहेंगे।